से उसका अभिवादन करें। आदरणीय BITTA सिंह।
उन शहीदों को याद करते हुए जिन्होंने मातृभूमि की सीमाओं की, मातृभूमि की आज़ादी की रक्षा करते हुए महान कुर्बानियां दी थी। और जब ये जवान घर से निकलते थे, अपने बच्चों को देखते थे, अपनी पत्नी को देखते थे, अपने माता-पिता को देखते थे और दूसरी तरफ देखते थे भारत माता की सीमाओं को, अपने बहनों के सुहागों की रक्षा के लिए वो कहते थे, एक शाम चिरागों में सजा रखी है, शर्त लोगों ने हवाओं में लगा रखी है, अंजाम की भी हम परवाह नहीं करते, जान हमने भी हथेली पे उठा रखी है। और ये जवानों की बदौलत इनके निकला हुआ इस मातृभूमि के ऊपर खून, आज हम सब सुरक्षित हैं। हमारे यहाँ के कैबिनेट मिनिस्टर, बहुत सीनियर लीडर श्री गणपत जी और स्कूल की इस ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन नानू भाई जी, जिनका बहुत आभारी हूं, जिन्होंने बंगाल से मुझे पकड़ा, मुझे यहां लेके आए। लक्ष्मी डायमंड से गिरीश जी और यहां के बहादुर आईजी राजकुमार जी, जिन्होंने टेररिज्म के ऊपर बहुत बड़ा काम किया है, और सामने बैठे हुए मेरे भाइयों, बहनों, बच्चों और वो शहीद के परिवारों, मैं आज जब सुबह होटल पे पहुंचा, नाश्ता करने निकला नीचे रेस्टोरेंट के अंदर, तो को सूरत के परिवार के लोग मेरे से सेल्फी खिंचवा रहे थे। तो वहां एक बहुत छोटा बच्चा था, परिवार ने मेरे साथ सेल्फी खिंचाई और मैंने उसका हाथ पकड़ के अपने सिर पे रख लिया। वो बड़े खुश हुए। मैंने उनको कहा, ये गुजरात की, ये सूरत की वो धरती है, यहां बच्चे से लेके, मां से लेके, बहन से लेके, भाई के लेके, बुजुर्ग से लेके, अगर हर एक के चरणों में हाथ लगाऊं, शायद मुझे भी कोई शक्ति, मुझे भी ताकत मिल जाए, मैं और राष्ट्र की सेवा कर सकूं। यह सूरत की, गुजरात की ऐतिहासिक धरती है।
नानू भाई जी शहीद परिवारों के लिए हमारे हमेशा खड़े रहते हैं, उनका ट्रस्ट खड़ा रहता है। कोई गरीब लोगों के काम आता है। यह सूरत की वो ऐतिहासिक धरती है जो हमें बार बार यहाँ बुलाती है। हमारा आदर्श, हमारा सब कुछ गुजरात की धरती है, जिन्होंने राष्ट्र को एक बहुत बड़ी पहचान दी है। आपने ये देखा होगा कि आज से पांच साल पहले हमारे जवानों की जगह जगह में शहादत होती थी। कहीं नक्सलाइट झारखंड के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर, एक दिन के अंदर सत्तर सत्तर बेगुनाहों का हमारे जवानों का कत्लेआम कर देते थे। कहीं बम्बों से उड़ा दिया जाता था। जम्मू कश्मीर के अंदर रोज पत्थर चलाए जाते थे और पाकिस्तान ये कहता था हम जम्मू कश्मीर लेके रहेंगे। और पांच साल के अंदर हमने पाकिस्तान को बता दिया है, पाकिस्तान तेरी एक गोली चलेगी, हम सौ गोली का जवाब देंगे। और 370 धारा को खत्म करके इस गुजरात की धरती के वो योद्धे, इस गुजरात की धरती से भेजे हुए वो मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जब आपने बनाया, वो कैंसर की बीमारी को उखाड़ करके फेंक दिया और इस भारत को मुकम्मल आजाद करा दिया। आज संविधान एक होगा, आज जनगण मन एक होगा, आज तिरंगा झंडा एक होगा, आज भारत देश हो, एक होगा। आज अलग अलग झंडे नहीं होंगे, अलग अलग संविधान नहीं होंगे। इस भारत को अगर आजादी मिली है, सरदार पटेल जी का अगर सपना पूरा किया है, तो वो गुजरात की धरती के लोगों ने सरदार पटेल जी के सपने को पूरा करके इतिहास के सुनहरी पन्नों में नाम लिखवा दिया। और यूपी का वो मुख्यमंत्री पहले का अखिलेश यादव कहा करता था कि गुजरात के लोग तो फोर्स में है ही नहीं, फौज में जाते ही नहीं, सीआरपी में जाते ही नहीं। पर अखिलेश यादव को आज एक बात जरूर कहना चाहूंगा, अखिलेश यादव, गुजरात की धरती के योद्धों ने वो कुछ करके दिखाया जो पीछे सत्तर साल में कोई नहीं कर पाया। इतिहास के अंदर एक नया इतिहास बना दिया। हमें गुजरात के लोगों की फौज में जरूरत नहीं, हमें गुजरात के लोगों की जरूरत है। वो अच्छा कारोबार करे, अच्छा व्यापार करे। अगर पूरा हिंदुस्तान चलता है, अगर हिंदुस्तान के लोगों को रोजगार मिलता है, अगर गुजरात की धरती के लोग व्यापार अच्छा ना करते तो आज हिंदुस्तान कभी आगे नहीं बढ़ता। ये गुजरात की धरती के अंदर शक्ति और ताकत है।